और दोस्तों स्वागत है आपका मेरे YouTube channel English babu पर और आज मैं फिर हाजिर हूँ आपके साथ एक न्यूज़ रिपोर्ट लेके टाइम्स ऑफ इंडिया से, जहाँ मैं करने वाला हूँ इसको हिंदी में ट्रांसलेट। तो चलिए सबसे पहले हम इसकी हेडलाइन देख लेते हैं। Bystander suffers bullet injuries as snatchers open fire. क्या मतलब हुआ इसका? देखिए बाय स्टैंडर का मतलब होता है कोई साथ खड़ा हुआ व्यक्ति, उसे बाय स्टैंडर कहा जाता है। एक बाय स्टैंडर और सफ़र का मतलब है झेलना। एक मतलब जो बाय स्टैंडर हैं उन्होंने सफ़र की, उन्होंने झेली बुलेट इंजरी मतलब कि गोली की चोट, एज जैसे कि स्नैचर्स, जो स्नैचर्स थे मतलब झपटमार, ओपन फायर, उन्होंने फायर ओपन कर दिया मतलब उन्होंने गोली चला दी। तो दोस्तों ये इसकी हेडलाइन थी। अब मैं इस आर्टिकल को पढ़ना शुरू करता हूँ। आपसे रिक्वेस्ट है आप इसे ध्यान से सुनें और जो word meaning आपको लगे ज़रूरी है आप उसे नोट करें। A forty year old man Jaswinder was shot at shot at by three snatchers in East Delhi's Krishna Nagar on Sunday. क्या मतलब हुआ? अ फोर्टी ईयर ओल्ड मैन मतलब एक चालीस वर्षीय व्यक्ति, जसविंदर, जिनका नाम दिया हुआ है जसविंदर, वॉज शॉट एट। देखिए ये जो शॉट एट है ये एक पूरी वर्ब है, इसका मतलब है गोली लगना, और ये पैसिव वॉइस का टेंस है। जब वॉज वर्ब के बाद थर्ड फॉर्म आएगी तो पैसिव वॉइस का टेंस होता है, और पैसिव वॉइस का टेंस है और पास्ट सिंपल पास्ट का टेंस है ये। तो क्या मतलब हुआ? वॉज शॉट एट, उन्हें गोली मार दी गई, was shot at by three snatchers, तीन झपट मारों के द्वारा, इन ईस्ट दिल्ली, ईस्ट दिल्ली के कृष्णा नगर में, ऑन संडे मतलब कि रविवार को। आगे देखिए, अकॉर्डिंग टू पुलिस, पुलिस के अनुसार all three accused were riding a bike and tried to snatch the gold chain of a woman. क्या मतलब हुआ? अकॉर्डिंग टू पुलिस, पुलिस के अनुसार ऑल थ्री एक्यूज, जो तीनों आरोपी हैं, वर राइडिंग अ बाइक, वो एक बाइक राइड कर रहे थे मतलब चला रहे थे, एंड ट्राइड, और उन्होंने कोशिश की, टू स्नैच, छीनने की, द गोल्ड चेन, सोने की चेन, ऑफ ए वुमेन, सोने की चेन छीनने की कोशिश की, ऑफ ए वुमेन, एक महिला की, who was travelling in an e rickshaw. अब ये जो यहाँ हु है ये एक रिलेटिव प्रोनाउन है, वो उन महिला के लिए इस्तेमाल हो रहा है। तो क्या मतलब हुआ? Who was travelling, जो यात्रा कर रही थी, इन एन ई रिक्शो, एक ई रिक्शो में। During this time, during this time मतलब इस समय के दौरान, ड्यूरिंग का मतलब होता है दौरान, तो क्या मतलब हुआ during this time, during this time इस समय के दौरान Jaswinder, Jaswinder who was on a scooter. अब ये भी एक हु जो है रिलेटिव प्रोनाउन है और ये uh, इनके लिए यूज हो रहा है जसविंदर के लिए। तो क्या मतलब हुआ? Who was on a scooter, जो एक स्कूटर पर थे, सौ। अब देखिए ये जो वर्ड है एस ए डब्ल्यू, कई लोग इसको सा पढ़ते हैं, लेकिन ये सा नहीं होता है, ये इसे सौ पढ़ा जाता है और इसका मतलब होता है देखना। इसकी फर्स्ट फॉर्म होती है सी एस डबल ई और ये है एस ए डब्ल्यू, तो ये सेकंड फॉर्म है। और जब भी हम पास्ट इंडेफिनिट में कोई वाक्य बनाते हैं तो सेकंड फॉर्म का ही प्रयोग किया जाता है। तो क्या मतलब हुआ ये, इसको who was on a scooter, जो एक जो स्कूटर पे थे, सौ, उन्होंने देखा, सॉ the snatching bid.
देखिए बिड का मतलब है कोशिश। उन्होंने क्या देखा? सॉ the snatching bid मतलब छी, छीना झपटी की कोशिश को देखा snatching bid he came close ये सेकंड फॉर्म है कम की केम ही केम क्लोज वो नज़दीक आ गए to the spot to the spot मतलब उस घटना स्थल पर। आगे देखिए the accused thought अब देखिए ये जो, ये भी सेकंड फॉर्म है क्योंकि ये पास्ट इंडेफिनिट के अंदर बताया जा रहा है तो आप देखेंगे यहाँ पर सेकंड फॉर्म का प्रयोग ज़्यादा किया गया है। The accused thought ये थिंक की सेकंड फॉर्म है, क्या मतलब है? आरोपियों को the accused thought लगा, या कह सकते हैं उन्होंने सोचा, ये थिंक की सेकंड फॉर्म है the accused thought आरोपी ने सोचा ही वांटेड टू इंटरफेयर कि वो इंटरफेयर करना चाहता था इंटरफेयर मतलब होता है बीच बचाव करना। इन their snatching bid उनकी जो छीना झपटी की कोशिश थी उसमें। एंड वन ऑफ़ देम और उनमें से एक ने शॉट एट हिम उन पर उनको शॉट एट हिम उन पर गोली चला दी। आगे देखिए। Jaswinder lives with his family in Krishna Nagar and works as a driver क्या मतलब हुआ जो जसविंदर हैं, वो रहते हैं विद his family अपने परिवार के साथ इन कृष्णा नगर कृष्णा नगर में and works as a driver और एक ड्राइवर के रूप में कार्य करते हैं, काम करते हैं, ड्राइवर का काम करते हैं। पुलिस सेट पुलिस ने कहा they received a PCR call उन्होंने, उन्हें एक पीसीआर कॉल प्राप्त हुई एट 3:34 पीएम तीन बजकर चौंतीस मिनट पर about a man being shot about a man being shot कि एक व्यक्ति को गोली मार दी गई। अबाउट अ मैन एक व्यक्ति के बारे में बीइंग शॉट की उसे गोली मार दी गई। Being shot at a team from the local police station reached the spot and took the victim to a hospital क्या मतलब है? A team from the local police station मतलब एक team from the local police station मतलब स्थानीय पुलिस स्टेशन से रीच्ड द स्पॉट घटनास्थल पर पहुँची। एंड टुक ये टेक की सेकंड फॉर्म है, इसे टुक पढ़ते हैं एंड टुक the victim और वो पीड़ित और विक्टिम मतलब पीड़ित टुक द विक्टिम वो पीड़ित को ले गए टू अ हॉस्पिटल एक हॉस्पिटल ड्यूरिंग इंक्वायरी मतलब कि इंक्वायरी के दौरान, पूछताछ के दौरान it was found it was found that ये it was found ये पाया गया दैट की थ्री स्नैचर्स जो तीन झपट मारते three snatchers had come on a bike वो एक बाइक पर आए थे and were trying to snatch the women's chain और वो कोशिश कर रहे थे and were trying to snatch छीनने की कोशिश कर रहे थे द वुमेन्स चेन मतलब महिला की chain but she was resisting देखिए रेजिस्ट का मतलब होता है आ, किसी चीज़ की रोकथाम करना रेजिस्ट करना। तो क्या मतलब है बट she was resisting वो रेजिस्ट कर रही थी रेजिस्ट रेजिस्ट का मतलब होता है रोकने की कोशिश करना, रोकथाम करने की कोशिश करना। She was resisting वो रोकथाम कर रही थी। She was resisting the attempt मतलब उस प्रयास को रोकने का कोशिश कर रही थी। अटेम्प्ट का मतलब होता है प्रयास। ऑन लुकर्स ऑन लुकर्स का मतलब होता है देखने वाले, जो आसपास के लोग हों, जो उसको देख रहे हैं, उन्हें ऑन लुकर्स कहा जाता है।
ऑन लुकर्स ऑल्सो नोटिस, जो ऑन लुकर्स थे मतलब देखने वाले थे, ऑल्सो नोटिस्ड, उन्होंने भी नोटिस किया, मतलब नोटिस करने का मतलब होता है किसी चीज़ को देखना। The incident, notice the incident, उन्होंने घटना को नोटिस किया मतलब देखा। And started creating an uproar, uproar का मतलब होता है शोर शराबा, स्टार्टेड क्रिएटिंग, और वो क्रिएट करने लगे एन अप्रोअर, एक शोर शराबा। This unnerved the accused, unnerved का मतलब होता है किस तरह से डरा देना। This अनर्व्ड the accused, उन्होंने uh, मतलब कि this अनर्व्ड the accused, जिससे uh, uh, मतलब अक्यूज जो थे आरोपी थे डर गए। एंड when they saw, जब उन्होंने देखा जसविंदर ऑल्सो कमिंग, कि जसविंदर भी आ रहा है, वो ऑल्सो कमिंग क्लोज मतलब पास, they shot shot at him, उन्होंने उस पर गोली चला दी। आगे देखिए, they shot at him. Deputy commissioner of police Shahdara, जो डिप्टी कमिश्नर ऑफ पुलिस शाहदरा हैं, रोहित मीना सैड, उन्होंने कहा they have registered a case, उन्होंने केस को रजिस्टर कर लिया है। We have formed multiple teams, form करने का मतलब होता है गठित करना। We have formed, हमने गठित किए मल्टीपल टीम्स, मल्टीपल मतलब होता है कई, कई टीम्स को गठित किया है इन द केस, केस में, in the case, and are scanning CCTV footage, और सीसीटीवी फुटेज को खंगाल रहे हैं। स्कैन करने का मतलब होता है खंगालना। Are scanning CCTV footage. The victim is out of danger, जो विक्टिम है मतलब पीड़ित है, इज आउट ऑफ डेंजर, वो खतरे से बाहर हैं। He said, उन्होंने कहा। आगे देखिए, मीनवाइल, मीनवाइल का मतलब होता है इस दौरान। जसविंदर्स एम्प्लॉयर, एम्प्लॉयर का मतलब होता है, एम्प्लॉय होता है जो व्यक्ति का, काम करता है और जो व्यक्ति उसको काम देता है, अ, हम मालिक कह सकते हैं उसको, एम्प्लॉयर कहा जाता है। मीनवाइल, इस दौरान जसविंदर्स एम्प्लॉयर, जो जसविंदर के जो एम्प्लॉयर हैं मतलब जो मालिक हैं, जुगल अरोड़ा, जिनका नाम दिया जुगल अरोड़ा, सैड, उन्होंने कहा Jaswinder will undergo an operation, जो जसविंदर हैं विल अंडरगो मतलब वो जाएंगे, एन ऑपरेशन एक ऑपरेशन के, मतलब उनका एक ऑपरेशन होगा। Jaswinder will go undergo, will undergo an operation, एक ऑपरेशन के, ऑन मंडे, सोमवार को। एज, जैसे कि the bullet is still inside his body, जैसे कि जो बुलेट है मतलब गोली है, is still, देखिए जो वर्ड है स्टिल आप इसे नोट कर सकते हैं। इसका क्या मतलब होता है, स्टिल के दो मतलब होते हैं। इसका एक मतलब होता है अभी भी और दूसरा मतलब होता है फिर भी। तो यहाँ पर इसको अभी भी के रूप में प्रयोग किया गया है। एज the, जैसे कि बुलेट is still, bullet जो है वो अभी भी, is still inside his body, वो उनके, अ, अभी भी उनके शरीर के अंदर है, inside his body. One of the shopkeepers, one of the shopkeepers मतलब एक दुकानदार, इन्फॉर्म्ड मी मतलब उसने मुझे सूचित किया, informed me about the incident, घटना के बारे में। He told me, उसने मुझे बताया दैट कि my driver, मेरा जो ड्राइवर है, हैज़ बीन शॉट, उसे गोली मार दी गई है। सैड अरोड़ा, अरोड़ा ने कहा। तो दोस्तों ये एक न्यूज़ आर्टिकल था जो मैंने पूरी कोशिश की है वर्ड टू वर्ड ट्रांसलेट करने की। अगर आपको प्रयास अच्छा लगा हो तो आप ज़रूर लाइक करें, शेयर करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you so much, have a nice day and bye.